हलो और वेल्कम बैक टू कूट्स हमारा आज का टॉपिक है ग्यानवापी कॉंट्रुवर्सी तो सबसे पहले जानते हैं कि ये शुरू कहसे हुआ ये कॉंट्रुवर्सी पहली बार 1991 में शुरू हुई जब कुछ स्थानिया पुजारियों ने दावा किया कि ओरंग जेब ने काशी विश्वनात मंदिर के कुछ हिसों को मस्जित बनाने के लिए द्वस्त कर दिया है जिसे मूल रूप से मालवा सामराजी की महरानी अहिलयाबाई होलकर ने बनवाया था पुजारियों ने ग्यानवापी परिसर में पूजा करने की अनुमती भी मांगी और दावा किया कि वहां हिंदू देवी देवताओं की मूर्थिया मौजूद है हानाकि मामला निश्क्रिय रहा और सुनवाई इलाहबाद उच्छनियाया लई द्वारास धगित कर दी गई अब जानना ये जरूरी है कि इतिहासकार क्या सुझाओ देते हैं तो कुछ इतिहासकार हिंदू समुहों के दावों से अलग है उनका दावा है कि ग्यानवापी मस्जिद और काशिव विश्वनात मंदिर का निर्माण मुगल समराट अकपर ने अपनी दीने इलाही धार्मिक व्यवस्था के बारे में जागरुकता फैलाने के लिए किया था 2019 में बावरी मस्जिद राम जन्म भूमी विवाद के संबंध में सुप्रीम कोट के एपिहासक फैसले के बाद मामले को पुनर जीवित किया था उसी साल इलहबाद हाई कोट में एक पेटिशन दायर की गई थी जिसमें भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन याने की आर्केलोजिकल सोवे ओफ इंडिया द्वारा ग्यानवापी मस्जिद का सर्वेक्षन करने की मांग की गई थी 2021 में दिल्ली की महिलाओं द्वारा एक और याचिका दायर की गई जन्होंने हिंदू देवताओं की पूजा करने की अनुमती मांगे जिनकी मूर्तियां मस्जिद की दीवारों पर स्थित है उन्होंने यह भी निर्देश मांगा कि हिंदू देवताओं की मूर्तियों को न वीडियोग्राफी का आदेश दिया दिवाकर ने अजय कुमान मिश्रा को बदलने के लिए मर्चित समिति की याचिका को भी टुकरा दिया जिने उनके द्वारा ग्यानवापी गौरी श्रिंगार परिशर का सर्वेक्षन करने के लिए अधिवक्त आयुक्त नियुक्त किया मुस्लिम समुहों ने बाद में सर्वेक्षन के खिलाफ सर्वोच्च नियायले का रुख किया लेकिन शीर्ष अदालत द्वारा सर्वेक्षन पर यथा स्थिति का अंतरिम आदेश देने से इंकार करने के बाद निराश हो गए अदालत हाला कि ग्यानवापी परिसर के चिका को सूचेपद्र करने पर विचार करने पर सहमत तो हुई है मुस्लिम पक्ष पूजास्थल विशेश प्रावधान अधिनियम 1991 और इसकी धाराचार का जक्र कर रहा है जो किसी भी पूजास्थल के धार्मिक चरत्र के रूपांतरण के लिए किसी भी मुकदमे को दाय कारेटर करने या किसी अन्यकानूनी कार्यवाही शुरू करने पर रोक लगाता है जैसा कि मौजूदा है अब सरवेक्षन के बाद आने वाली रिपोर्ट पर सबकी नजर थी तो यह जानते हैं कि रिपोर्ट क्या कहती है वारानसी की ज्यान वापी मजित की दूसरी सर्वे के रिपोर्ट को सौंप दी गई है कोर्ट कमिशनल विशाल सिंग ने को बारब पेज की रिपोर्ट सौंपी सूत्रों ने बताया कि रिपोर्ट सौंप पे जाने के बाद विशाल सिंग ने रिपोर्ट में उल्लेख किया क्यानवापी में कमल डंडू त्रिशूल और अन्य च स्टेशन रिपोर्ट में कहा गया है कि तेहकानी की दीवार पर भी सनातन धर्म के निशान मिले हैं इससे पहले कोट के पूर्व कमिश्णर अजय कुमार मिश्वरा ने छह और साथ मई को सर्वे रिपोर्ट को सौपी थी सूत्रों के अनुसार सर्वे रिपोर्ट में खंडित मूर्थियों, देवताओं की कलाकृतियां, कमल की कलाकृतियां, शेशनाक कलाकृतियां, नाकफईनी के आपने वर्लमांट और लाप्त की प्रमान मिलने का धावा किया गया है इस टॉपिक पे अपनी राए हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताएए एसे और वीडियो के दिए, लाइक, शेर और सब्सक्राइब तु पूद्स